नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 टीवी, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस दशक का, इस साल का आज पहला चंद्र ग्रहण होने वाला है और ये चंद्र ग्रहण बहुत ही मायनों में खास है, वो आपको बताएंगे। और ज्योतिष के मुताबिक कैसा ये चंद्र ग्रहण खास होने वाला है, वैज्ञानिकों के लिए भी ये ग्रहण बेहद खास है। हालांकि अभी ज्यादा दिन नहीं हुए हैं जब हमने 2019 का आखिरी चंद्र ग्रहण देखा था, लेकिन वो सूर्य ग्रहण था और अब चंद्र ग्रहण है। तो चलिए आपको दिखाते हैं हमारी खास पेशकश में कि इस बार का चंद्र ग्रहण क्यों है खास।
सावधान, होशियार, खबरदार। चांद पर साया, चंद्र ग्रहण आया। साल का पहला चंद्र ग्रहण। दुनिया में क्या होगी हलचल? राशियों पर क्या पड़ेगा प्रभाव? 2020 में हो जाइए सावधान। 10 जनवरी की रहस्यमयी रात, रात दस बजकर अड़तीस मिनट पर लगेगा चंद्र ग्रहण। रात दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा ग्रहण काल। चंद्र ग्रहण के प्रभाव से बचने के लिए जानिए उपाय।
तो आज साल का पहला चंद्र ग्रहण है। चंद्र ग्रहण के बारे में ज्यादा जानकारी देंगे। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है पंडित सुनील भारद्वाज जी। सबसे पहले तो पंडित जी आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, नमस्कार।
नमस्कार।
तो आज चंद्र ग्रहण है साल का पहला, तो इस बार का जो चंद्र ग्रहण है क्यों खास है सबसे पहले ये जान लेते हैं, उसके बाद आपसे राशियों के बारे में भी चर्चा करेंगे।
बिल्कुल, बात करते हैं चंद्र ग्रहण की। देखिए, जब ग्रहण आता है तो ये बात हमारे मन में होती है कि कोई विपत्ति तो नहीं आने वाली, कोई संकट तो नहीं आने वाला, कि इस ग्रहण में कहीं ऐसा तो नहीं कहीं मेरे ऊपर कोई बुरा प्रभाव पड़े। मगर ग्रहण हमेशा आपके लिए शुभ होते हैं। आयुर्वेद की दृष्टि से माने, योग की दृष्टि से माने, ध्यान की दृष्टि से माने, तो योग आपको ये बताता है कि ग्रहण के काल में आप जाप अधिक करें, उस समय आप उपासना अधिक करें। ग्रहण आपको हमेशा जाप करने का मौका देता है। ग्रहण हमेशा आपको ये सिखाता है कि अपने ईश से जुड़ें, आप कुछ ऐसे अनैतिक काम ना करें जो आपके लिए हितकारी ना हो, यानी कि आप पुण्य करें। और ग्रहण के पश्चात भाई सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, इनका मिलना है, इनका एक लकीर में आना है ग्रहण।
कभी सूर्य ग्रहण है, कभी चंद्र ग्रहण है। इस साल ग्रहण ज़्यादा है, 2020 में 2020 में थोड़े ग्रहण ज़्यादा हैं। पहला जो चंद्र ग्रहण है इसका समय भी आपको बताए थे, ये दस बजकर अड़तीस मिनट से रात को प्रारंभ होगा और ये करीब माने 12 बजे के बाद यानी कि दो बज के बयालीस मिनट तक का इसका समय है। बारह बज के चालीस मिनट पे इसका जो है मध्य काल रहेगा, मध्य समय रहेगा और दो बज के बयालीस मिनट लगभग चार घंटा पचास मिनट ये चलने वाला ग्रहण है।
जी, तो यानी कि काफी लंबा टाइम है।
काफी लंबा ग्रहण है।
जी, तो आज साल का पहला चंद्र ग्रहण है, तो इस चंद्र ग्रहण के दौरान आप क्या करें क्या ना करें, और इसी के साथ आपकी राशियों के बारे में भी बताएँगे कि इस बार के चंद्र ग्रहण का आपकी राशियों में क्या कुछ प्रभाव पड़ने वाला है। तो पंडित जी शुरू करते हैं मेष राशि से और जान लेते हैं कि मेष राशि पे इस बार का चंद्र ग्रहण क्या प्रभाव डाल सकता है।
बिल्कुल, अगर हम मेष राशि की बात करते हैं तो मेष राशि वालों के लिए यहाँ एक बात स्पष्ट है। देखिए, मेष राशि वालों के पास यहाँ पर आपको मध्यम फल देगा ये ये बहुत ज़्यादा आपको परेशान नहीं करेगा और यहाँ पराक्रम की वृद्धि होती दिखाई दे रही है। अच्छा, एक चीज़ और है, परिवार में थोड़े से किसी व्यक्ति पर कष्ट हो सकता है, मगर क्या करें आप, छोटा सा उपाय बता दें, गुड़ का दान दो। ग्रहण के बाद आप गुड़ का दान दीजिए, हो सके तो खिचड़ी मिलाकर दीजिए, मूंग की दाल की, मसूर की दाल की कोई भी खिचड़ी दे सकते हैं। और आप ग्रहण के पश्चात घर में से जो भी आपके अशुद्ध चीज़ें हैं वो हटा दीजिए, यानी कि पुराना सामान, यूँ तो उसमें तुलसी दल डाल के रखिए। मेष राशि वाले इस बात का ध्यान रखें। और अगर ग्रहण के बाद बच भी जाता है तो वो ग्रहण के बाद का खाना भोजन ग्रहण ना करें।
जी बिल्कुल, आप दान के बारे में बता रहे थे और पंडित जी कहा भी जाता है कि जब भी ग्रहण लगता है, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, तो दान करना बहुत महत्व माना गया है दान का, तो क्यों, क्या वजह है इसके पीछे?
बिल्कुल, देखिए, इसका एक ही सूत्र है संस्कृत में, दानम लब्ध्वा पराम शांति। दान देने से आपको परम शांति मिलती है, तो दान देना चाहिए। दान इसलिए देना चाहिए कि आपका जो किया हुआ अधर्म है वो दान के द्वारा कर्मों को अच्छा फल मिल सके, इसलिए दानम लब्धा पराम शांति कहा गया।
जी बिल्कुल, इसीलिए कहा जाता है कि दान देना चाहिए। चलिए, क्या दान देना चाहिए उस पर भी चर्चा करेंगे, पर अभी नजर डाल लेते हैं कि मेष राशि के जो भी जातक है उनका इस बार का चंद्रग्रहण पे क्या प्रभाव पड़ सकता है।
देखिए, मेष राशि का जैसे हमने बताया कि मध्यम वर्ग होने मध्यम फल देगा, पराक्रम की आपको वृद्धि होती है नजर आएगी। यहाँ पर परिवार में किस सदस्यों की थोड़ी सी आपकी अनबन हो सकती है, मगर गुड़ का और खिचड़ी का दान दें तो आपके लिए हितकारी रहे।
और वृषभ की बात कर ले तो?
वृषभ राशि की बात करते हैं तो यहाँ धन का थोड़ा सा लेन देन के मामले को आपको बचा के रखना होगा। लेन देन थोड़ा सा हो सकता है, आपको वाणी पर अपनी नियंत्रण बना के रखें आप। अच्छा, परिवार में किसी से नोकझोंक हो सकती है तो वो ना हो, ये ध्यान रखें। ध्यान रखें तो थोड़ा सा अच्छा रहेगा आपके लिए। उपाय आपको बताते हैं, भाई चावल और चीनी का दान दीजिए, आपकी राशि बलवान होगी। खिचड़ी के साथ दीजिए, चावल भी दे दीजिए, सवा किलो चावल, सवा किलो चीनी।
जी, मिथुन राशि के बारे में भी जान लेते हैं।
मिथुन राशि की बात करते हैं तो मिथुन राशि वालों के लिए एक बात स्पष्ट है, आपको थोड़ा सा मानसिक कष्टों से गुजरना पड़ सकता है, थोड़ी मेंटल टेंशन हो सकती है किसी प्रकार की बात को लेकर आप परिवार में आपको असुविधा हो सकती है। माता पिता से थोड़ा सम्मान से बात करें, पत्नी से सम्मान से बात करें, अगर आपके घर में कोई महिलाएँ हैं तो उनसे तो विशेष रूप से सम्मान से बात करें, ताकि चंद्रमा थोड़ा सा आपका बलवान हो सके। अब करना क्या है आपने? कोई मिथुन राशि वाले गाय को वजन के बराबर चारा दान दे दें, आंख बंद करके चारा दान दे दो। अगर आपकी मिथुन राशि है तो आंख बंद करके चारा दान दे दो, देखो आपकी राशि बलवान होगी, ग्रहण का आपको कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा, अच्छा फल मिलेगा।
जी पंडित जी, सूतक काल की बात करें तो कहा जाता है कि जब भी ग्रहण लगते हैं तो सूतक काल का अपना एक अलग महत्व होता है, उसके दौरान काफी सारे कार्य को नहीं करने चाहिए। तो इस बार के चंद्र ग्रहण में सूतक काल का कोई महत्व है या नहीं?
नहीं, इस बार के चंद्र ग्रहण में नहीं है, क्योंकि चंद्र ग्रहण जब पूर्ण चंद्र ग्रहण होता है या चंद्र ग्रहण के समय का अभाव होता है, यहाँ पर इस समय के चंद्र ग्रहण में सूतक का प्रभाव नहीं है, क्योंकि भारत में जो इसमें भी पूर्ण तरह से ढका नहीं है, एक तरह से ऐसे मान के चले पूरी तरह से कवर नहीं किया, ऐसे मान के चले, तो इस बार का चंद्र ग्रहण में आपको सूतक का प्रभाव नहीं।
जी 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 बिल्कुल, क्योंकि हमेशा दर्शकों को बस इसी बात की चिंता होती है कि ग्रहण है तो डरते हैं लोग कि ये ना करे, ये ना करे, पूजा पाठ ना करे।
नहीं नहीं, सूतक सूतक लगता है। जी जी जी, इस बार
तो ये माना जाए कि इस बार का जो चंद्र ग्रहण है जो लग रहा है आज रात।
कोई कोई सब पूजा पाठ आपके नियम वैसे ही चलते रहेंगे, बस ग्रहण के दरमियान आपने उस दौरान में आपने कुछ ऐसा काम नहीं करना, जैसे सीना नहीं है, पिरोना नहीं है, नोकीली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना, अपशब्द नहीं बोलने, ये ये रात्रि में पड़ेगा।
जी जी बिल्कुल, चलिए। जी
यूं तो आप भजन करते करते मंत्र करते करते सो गए तो वो अलग बात है।
जी बिल्कुल, मतलब डरने की कोई जरूरत नहीं है।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल डरना नहीं है ग्रहण से, ग्रहण से आपको अच्छा है, भगवान की इष्ट की और आराधना करनी है।
जी जी चलिए, इसी के साथ नजर डाल लेते हैं कर्क राशि पे भी कि क्या प्रभाव पड़ेगा।
बिल्कुल कर्क राशि है, देखिए कर्क राशि अब चंद्रमा की राशि है और चंद्रमा पे ग्रहण चंद्र ग्रहण है, तो कर्क राशि वालों के लिए इसका विशेष प्रभाव रहेगा। चंद्रमा का प्रभाव बारहवें भाव में लगने से क्या होता है कि थोड़ा सा खर्चा होता है, आपका कहीं लगेगा आपको आने वाले दिनों में आपका खर्चा बढ़ गया। तो एक सरल उपाय बताए थे, कांच के बर्तन में एक चांदी का सिक्का डालो, अपने घर के नॉर्थ वेस्ट में रख दो, उसमें थोड़ा तुलसी रस डाल दो, उसके बाद वो जल जो है सब जगह घर में छिड़क दो, क्योंकि ये चंद्रमा का स्थान है, ये चंद्रमा का स्थान कहा गया है। नॉर्थ वेस्ट हमारे घर का चंद्रमा का स्थान है। कांच के बर्तन में जल भरो, उसमें चांदी का सिक्का डाल दो, तुलसी डाल दो, जल जो है गंगा जल के सहित बाद में घर में छिड़क दो, देखो पवित्रता आएगी और आपको कर्जों से भी मुक्ति मिलेगी।
जी बिल्कुल, आप दान की चर्चा कर रहे थे, पर पंडित जी आपसे जानना चाहेंगे कि विशेष प्रकार की कोई ऐसी चीज है जिसे ग्रहण के दौरान दान करना चाहिए, ऐसी कोई चीज?
बिल्कुल है, ग्रहण के दौरान वो चीज़ें दान करनी चाहिए जिसमें कि हमारा मन से, वचन से और कर्म से हो।
जी जी
यानी कि आपने ग्रहण के दौरान तो आपने कर्म तो नहीं किया, ग्रहण ग्रहण के दौरान मन से किया, मन से आपने जाप किया।
जी।
अब कर्म आप क्या कर रहे हैं, जो ज़रूरतमंद लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो असहाय लोग हैं, जिन्हें किसी चीज़ की आवश्यकता है, गर्म चीज़, खिचड़ी खाना, ये दान देना चाहिए, जिसको अन्न दान देना चाहिए।
जी। जी।
यानी कि आपने उस ग्रहण का, चंद्रमा का जो अगर दुष्प्रभाव आपके शरीर पर आ रहा था, क्योंकि प्रथम सुख निरोगी काया तो रोगों से भी आप बच सकते हैं, आप किसी बलाओं से बच सकते हैं, नज़र से बच सकते हैं, किसी ग्रह के दुष्प्रभाव से बच सकते हैं।
जी।
कुंडली में गोचर में आपकी स्थिति अच्छी नहीं है तो उसको भी आप शुभ कर सकते हैं दान देकर ग्रहण के बाद।
जी। जी बिल्कुल। चलिए पंडित जी इसी के साथ अगली राशि यानी कि सिंह राशि पे भी चर्चा कर लेते हैं कि उनका क्या।
बिल्कुल सिंह राशि वालों के लिए बताए थे यहाँ पर सिंह राशि वालों के लिए ग्यारहवें भाव में लगने से यहाँ पे आपको अचानक लाभ हो सकता है, अचानक आप पे धन संपत्ति के योग बन सकते हैं, कहीं से आपका लोन आदि अटका हुआ था वो पूरा हो सकता है, कहीं आपको ये भी सुनने को मिल सकता है कि मेरे को प्रमोशन का योग बन गया।
जी।
तो कुल मिला के पास बहुत अच्छा है। तांबे के पात्र में पांच फल लेके पुजारी जी को भेंट दे दो ग्रहण के पश्चात, बड़ा सरल उपाय।
जी बिल्कुल। तो कन्या राशि के बारे में भी जान लेते हैं।
बिल्कुल कन्या राशि वालों के लिए यहाँ मेला जुला असर रहने वाला है, क्योंकि इनकी अधिकारियों से थोड़े सहयोगियों से थोड़ा मनमुटाव हो सकता है, असमंजस की स्थिति इनकी बनी रह सकती है, मगर फिर भी आपको अपनी राशि को बल देना होगा, राशि बलवान बनानी होगी। उसके लिए आपने बड़ा सरल उपाय करना है। भाई आप तेईस रुपए की हरी सब्जी ले लो, गाय को दे दो और कम से कम पांच व्यक्तियों को भोजन करा दो, बस ये बड़ा सरल उपाय आपके साथ कर लो ताकि आपकी राशि को कुछ अनिष्ट ना हो।
जी बिल्कुल पंडित जी, कभी भी कोई ग्रहण काल लगता है, पर आपने बताया कि इस बार कोई सूतक काल नहीं है, पर यदि प्रेग्नेंट वुमेन की बात करें तो वो हमेशा हर ग्रहण में वो बहुत ज़्यादा सतर्क रहती है और रहना भी चाहिए ऐसा कहा जाता है। पर इस बार का जो चंद्र ग्रहण है उसमें यदि प्रेग्नेंट महिलाओं की बात करें तो उन्हें किन किन चीज़ों से बच के रहना चाहिए?
देखिए बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने। देखो यहाँ पर एक चीज़ हम सम, स्पष्ट समझा देना चाहते हैं। हमारे आयुर्वेद की दृष्टि से एक बात तो स्पष्ट है कि ग्रहण काल जो होता है, जैसे हमारे यहाँ बीजांकुरित न्याय है, ठीक इसी प्रकार चंद्रमा और सूर्य, इससे एड़ा और पिंगला हमारी सुषुम्ना नाड़ी चढ़ती हैं जब दोनों नाड़ी चलती हैं। हम क्योंकि यही बात बार बार बोलते हैं। अब आपके ग्रहण के दौरान जैसे आपने कहा महिलाओं को या विशेष रूप से प्रेग्नेंट लेडी जो होती हैं उनको वो कर्म नहीं करने चाहिए जिससे त्रुटि हो, क्योंकि चंद्रमा की उस समय पूर्णता या सूर्य की दृष्टि से बीच में आई नहीं, वो आपको चंद्रमा पूर्ण रूप से दिखाई नहीं दिए।
जी।
तो चंद्रमा पूर्ण रूप से जब आपको दिखाई नहीं दे, और चंद्रमा पूर्ण रूप से दिखाई देने जरूरी है क्योंकि सूर्य और चंद्रमा एक नहीं कम कर सकते आप। चंद्रमा और सूर्य जैसे बीजांकुरित न्याय हमने बताया, वो बीज तभी फूटेगा जब तक सूर्य और चंद्रमा की उन पे किरणें नहीं पड़ेंगी, या चंद्रमा सूर्य जब तक बलवान नहीं होंगे, या चंद्रमा सूर्य ऐसे ही बच्चा जो पनप रहा है, जैसे हमने बीज बढ़ रहा है, ऐसे वो बच्चा जो गर्भ में बढ़ रहा है उस पर कहीं दोष ना हो।
जी। जी।
आयुर्वेद ने तो इसको बहुत ज़्यादा जोर दे के कहा है, आयुर्वेद ने हमारे बहुत जोर दे के कहा है इस बात पे।
जी बिल्कुल।
उस दरमियान में जितना आप चंद्रमा के, चंद्रमा मन का कारक है, उस समय चंद्रमा मन सो जाए, चंद्रमा के मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए।
या अपनी राशि के हिसाब से उन मंत्रों का उच्चारण, अपने ईष्ट का नाम लेना चाहिए, अपने गुरु का नाम लेना चाहिए, अपने कथाएँ सुनना चाहिए।
जी।
अट्ठारह पुराण है, देवी भागवत है, इसका सुनना चाहिए, शिव पुराण सुनना चाहिए, जो आप सुन सकते हैं सरलता से आजकल सुनने की व्यवस्था है आपके पास, आप घर में।
ऐसा भी कहते हैं पंडित जी लोग कि इस, इस दौरान सोना नहीं चाहिए जो भी प्रेग्नेंट महिलाएं, क्या ये सच है?
देखिए, सोते हैं तो नींद, रात्रि का समय है कि दो बज के करीब करीब आपके सुबेरे तक का समय है, तो उस समय हो सकता है आपकी नींद लग जाए, मगर हमने कहा वो जिस अवस्था में आप सुनेंगे, जिस चीज़ को आप सुनते हुए सो जाएंगे तो वो भी अच्छा है आपके लिए।
जी। जी। बिल्कुल। जी। जी।
जैसे आप कहीं कहीं जाते हैं, किसी पार्टी फंक्शन में जाते हैं, जो गाना आप लास्ट में सुन के आते हैं वो गुनगुनाते रहते हैं, वो आपके मनो मन में चलता रहता है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ठीक इसी प्रकार से अगर आप उस समय जो भजन सुन रहे हैं, जो कीर्तन सुन रहे हैं, जो इष्ट नमो भगवते वासुदेवा नमो, तो आप पूरे दिन में दो चार बार आप नाम निकलेगा, फिर आपसे जो सुनेगा उसके अंदर भी वो नाम निकलेगा।
जी बिल्कुल।
तो ऐसा होता है ना, ये हमारे जीवन काल में होता है। तो ठीक इसी प्रकार हम जो सुनते हुए भी सो जाते हैं, तो ये सोचकर कि हम इस समय भगवान इष्ट के हैं, हम उस जगह चले गए, उस तीर्थ पे चले गए, उस तीर्थ का स्मरण कर रहे हैं, मनसा वाचा, मन से भी जा सकते हैं, मन से भी, मन से कहा गया है।
जी, जी। जी। चलिए इसी के साथ तुला राशि के बारे में भी जान लेते हैं।
बिल्कुल तुला राशि के बारे की बात करते हैं, नवम भाव में लग रहा है, यहाँ पर आपके बिगड़े हुए काम बनने वाले हैं। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि पराक्रम की एफर्ट है, नवम भाव की एक बार और बात करते हैं हम कि ये धर्म कर्म के है, इस समय आप अवश्य कुछ जाप करें। वही आपकी राशि के स्वामी शुक्र हैं, उनके लिए जाप करें आप। और यहाँ पर देवी की उपासना आपके लिए करना बहुत अच्छी है। कोई भी मंत्र करें देवी का, जो मंत्र आपको आता है, चाहे वो बगलामुखी मंत्र करें, काली मंत्र करें, जो आपको मंत्र आता है उन मंत्रों का उच्चारण करें। और प्रातःकाल खिचड़ी का दान अवश्य दें, साथ में उसमें किसी ब्राह्मणी को वस्त्र या शॉल गर्म अवश्य दें।
जी बिल्कुल, आपने मंत्र के बारे में कहा तो आपसे जानना चाहेंगे कोई एक ऐसा कॉमन मंत्र जो कोई भी व्यक्ति किसी भी वक्त चंद्र ग्रहण के दौरान उस मंत्र का जाप कर पाए।
देखिए, एक मंत्र बताए थे क्योंकि हर आदमी भयभीत रहता है।
जी।
ग्रहण के दौरान उसको मृत्युंजय महादेव की उपासना करनी चाहिए और बड़ा सरल मंत्र है, मृत्युंजय महादेव त्राहिमाम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा रोग पीड़ितम कर्म मंत्र। बड़ा सरल मंत्र, बड़ा सरल से मंत्र कर सकते हैं। मृत्युंजय महादेव त्राहिमाम, हम संसारिक बंधनों में जकड़े हुए हैं, जन्म और मृत्यु हमारा पीछा नहीं छोड़ती, हमें आप अपनी शरण में ले लो। और जब आप ईष्ट की शरण में चले जाते हैं तो आपका बाल बांका भी नहीं होता।
चलिए पंडित जी, इसी के साथ आपसे वृश्चिक राशि के बारे में भी जान लेते हैं कि जो भी जातक वृश्चिक राशि के हैं उनको डरने की जरूरत है या नहीं?
बिल्कुल नहीं डरने की जरूरत, हम बैठे हैं बिल्कुल बता रहे हैं आपको उपाय, डरने की तो आवश्यकता ही नहीं है।
जी।
यहाँ पर वृश्चिक राशि की बात करते हैं, भाई यहाँ पर आपके अष्टम भाव में लग रहा है, थोड़ी सी आपको ऐसा महसूस होगा कि भाई मेरा पेट गड़बड़ हो गया, तो खाओ, कम खाओ, विरोध आहार से बचो। तो ये आपको देखना होगा, क्योंकि देखो हमारे जठर में जो अग्नि जलती है ना, आप एक नियम बना के रखो। हम कहते हैं ग्रहण के ठीक जो है 21-20 दिन तक आपको बच के रहना होगा। शाम को जठर अग्नि का जो समय होता है वो 12 बजे से लेके 8 बजे तक का है, तब तक भोजन करो। आप जितना मर्जी भोजन करोगे पानी मत पीना। ये बड़ा सिंपल सूत्र है आपके लिए। अष्टम भाव में कोई दिक्कत हो तो सबसे अच्छा सूत्र है, नहीं तो डॉक्टर के पास जाओगे, डॉक्टर पहला सवाल आपसे पूछेगा क्या खाया था, वो और कुछ नहीं पूछेगा कहाँ से आए हो, कहाँ के रहने वाले, क्या खाया था। तो आप 12 बजे से 8 बजे तक खाओ और विरोधार खाओ मत। और उपाय आपने क्या करना है, गुड़ का दान देना है, बस गुड़ की गजक दे दो, रेवड़ी दे दो, तिलों का दान देना, तमो गुणों का विनाश करते हैं। बड़ा सरल उपाय।
दान करने का कोई सही वक्त, क्योंकि रात में चंद्र ग्रहण लग रहा है तो लोग कहते हैं कभी भी ग्रहण लगता है तो नॉर्मली लोग सुबह उठ के नहाते हैं, पूजा पाठ करते हैं, मंदिर को साफ करते हैं, तो इस बार कोई ऐसी परिस्थिति स्थिति पे बदलने की जरूरत है?
देखिए देखिए एक और चीज़ है, रात को जब ग्रहण लगे, संध्या काल को जब आप पूजा करें, जब संध्या करते हैं आप, संध्या का समय आपके पास साढ़े पाँच पौने छः का है आजकल, तो ये जो समय है आप संध्या, उस समय आप तुलसी दल सभी जगह में रख दो, गंगा जल में भर के तुलसी दल सभी जगह में घर में रख दो।
जी
उसके बाद ग्रहण के पश्चात आप वही जल, गंगा जल जो होगा वो सब जगह छिड़क दो, तो आपकी अपवित्र जो थी वो पवित्र में बदल जाएगी।
जी बिल्कुल। चलिए राशियों के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो अगली राशि के बारे में भी जान लेते हैं।
धनु राशि की बात कर लेते हैं।
जी
धनु राशि वालों के लिए यहाँ पर आपके पास परिवार में हर्ष उल्लास का वातावरण बनता नजर आए, रिश्ते आपके अच्छे बनते नजर आएंगे, कारोबार में आपको तरक्की मिलेगी, आपके सोचे हुए काम भी पूरे होंगे। धनु राशि वालों को पुजारी जी को खड़ाऊं और सोटी, खड़ाऊं सोटी छतरी ये दान देनी है, खिचड़ी के साथ, गुड़ के साथ ये दान दीजिए, आपकी राशि होगी बलवान।
जी।
अगली राशि की बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि वालों के लिए आप ग्रहण का अच्छा परिणाम आपको मिलेगा, शत्रुओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी, ये अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ मृत्युंजय महादेव की उपासना करेंगे तो शत्रुओं से मुक्ति मिलती नजर आएगी। और आपके जो विरोध कर रहे हैं, जो आपकी बातों का विरोध कर रहे हैं, आपको लगता है कि ये मेरे से जेलस करता है, अपनी उपलब्धियां मत बताइए किसी को, ये आपको बचा के चलनी होंगी। उपलब्धियां तो स्वयं दिखती हैं। और उपाय क्या करें, जब आप मकर राशि की बात करते हैं तो उपाय इनके लिए बड़ा सरल है। तिल तेल उड़द का दान दें आप, तिल तेल उड़द शुक्रवार को खरीद लो और शनिवार को दान दो ग्रहण के बाद, बड़ा अच्छा उपाय है। और एक साथ में दे दो छतरी।
जी बिल्कुल। आपने हमेशा दान की बात की तो आप लगातार कह रहे हैं खिचड़ी दान करें, क्यों?
खिचड़ी जरूरी है। खिचड़ी इसलिए जरूरी है क्योंकि आप जब भी मकर संक्रांति से आसपास ग्रहण पड़ता है और चावल और दाल का दान देना आवश्यक होता है।
जी जी तो उसमें खिचड़ी का विशेष महत्व है।
इसको हम जो 10 दिक्पाल बनाते हैं, क्षेत्रपाल बनाते हैं, उसमें भी इसको हम खिचड़ी को बनाते हैं दही के साथ, और उसमें दीपक जलाते हैं, 11 दीपक, 10 दीपक जो जिस दिक्पालों को देते हैं, तो वही विधि है।
जी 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 जी।
तो खिचड़ी दान देने से आपके तमोगुणों का जो शरीर में आ गए हैं, प्रविष्ट कर गए हैं, उनको हटा दिया गया।
चलिए पंडित जी, बाकी की दो राशियां भी बची हैं, उनके बारे में भी जान लें।
बिल्कुल कुंभ राशि को बिना देर लगाए बता देते हैं। यहाँ पर कुंभ राशि वालों के लिए संतान की चिंता थोड़ी सी हो सकती है, पढ़ाई को लेकर थोड़ा आप परेशान हो सकते हैं, प्रेम संबंधों के लिए समय आपके लिए उतना ठीक नहीं है, समझ लो, ऐसा समझें आप, क्योंकि आप थोड़ा सा अगर विवाह आदि की सोच रहे हैं तो कुछ समय रुक जाए, बारह तारीख के बाद हम कोई भी प्लान करें। उपाय क्या करें आप? सरसों का तेल और साथ में आपने नारियल, जटा वाला नारियल, ये दान देना है, और गुड़ का कुछ भी बना पदार्थ हो वो भी दान देना। मीन राशि की बात कर लेते हैं। मीन राशि वालों के चौथे भाव में लगने से यहाँ पर आपको एक फ़ायदा तो होता नजर आ रहा है, माता से अच्छे संबंध हो सकते हैं, मेल जोल बढ़ सकता है। माता के हाथ का दिया हुआ कुछ ना कुछ आप अपने पास रखें और माँ को कुछ गर्म चीज़ भेंट दें, कोई वस्त्र दे दो, कुछ भी हो सकता है दे दें आप, जो आपकी यथाशक्ति दे सकते हैं। माँ को लाकर अवश्य दीजिए, उनके चरण स्पर्श कर दीजिए। देखो एक बात और बता दें, मीन राशि वालों के लिए आप दुनिया भर के उपाय दान कर लो, उसका वजन चाहे आप महाकाल कर लो, रुद्री करा लो, सवा लाख गायत्री करा लो, और माँ के चरण स्पर्श कर लिए, वो वजन ज्यादा निकलेगा।
जी बिल्कुल।
<laughs> वो वजन ज्यादा निकलेगा।
जी
शास्त्रों ने कहा उसके आगे फिर कुछ नहीं है, जो जगत जननी है उसके आगे फिर कुछ नहीं है। ये बड़ा दान आपको बता दिया, चरण स्पर्श करो, गर्म साल दे दो, आपकी राशि होगी बलवान।
जी, तो ये थी बारह राशियां जिनके बारे में हमने जाना कि चंद्र ग्रहण के दौरान क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। तो वहीं पंडित जी से अब जान लेते हैं कि चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। वो तो आपने बता ही दिया, पर एक गर्भवती महिला को लेके मेरा एक सवाल ये है कि वो बहुत ज्यादा डरी भी रहती हैं, परिवार वाले भी डरा देते हैं और खुद भी वो बहुत डरी रहती है, तो क्या वजह है?
बिल्कुल नहीं डरना चाहिए। एक बात स्पष्ट है, देखिए एक बात हम कहना चाहेंगे आपके माध्यम से कि गर्भवती महिला को इस समय ये सोचकर चलना चाहिए।
जी।
देखो एक बात हमारे पुराणों में, शास्त्रों में कही है, शायद आप सभी समझते हैं अभिमन्यु का जो जन्म हुआ तो उन्होंने जन्म में ही अपने गर्भ में ही सब वो जो चक्रव्यूह रचना थी उसको तोड़ना सुन लिया था, माँ सो गई थी।
जी। जी।
ये है हमारे शास्त्रों में लिखा है स्पष्ट।
जी।
तो सोए ना उस पीरियड में, उस पीरियड में आप मंत्रों का उच्चारण करें तो आपको वो अच्छा फल मिलेगा। और हम तो कहते हैं इस समय शिव के मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए।
तो पंडित जी, जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए कोई खास मंत्र?
शिव, शिव पुराण कुछ भी सुन ले, शिव पुराण सुने, द्वादश ज्योतिर्लिंगों का नाम का स्मरण कर लें, कुछ नहीं कर सकते।
जी।
नागेश्वर, विश्वनाथ, त्र्यंबकेश्वर, केदारनाथ, घृणेश्वर, सोमनाथ, तारकनाथ, महाकालेश्वर, ममलेश्वर, बैद्यनाथ, भीमाशंकर, मल्लिकार्जुन, रामेश्वर भगवान, ये सबसे ज्यादा। प्रातःकाल और संध्या काल अगर कोई व्यक्ति इनका स्मरण भी ले ले, नाम भी ले ले, भाई आप यहाँ से बनारस गए, बनारस महाकाल के दर्शन किए, कितना सुंदर, सोमनाथ गए, कितना सुंदर समुद्र, सोमनाथ बैठे हैं, उसके आगे जाएंगे नागेश्वर भगवान। ये ऐसे आप स्मरण करें, केदारेश्वर स्मरण करें, स्मरण हमने कहा ना मन से, मन से जाएं।
जी।
आप, आप एक एक कथा सुन लें, कौन कौन से मल्लिकार्जुन कहाँ पर है, क्यों हैं, स्वामी कार्तिकेय कैसे गए, ये उनकी स्मरण करते रहे तो क्या होगा, बच्चे के अंदर वो गुण प्रविष्ट हो जाएँगे जो आपके कुल का कल्याण करेगा, आपके परिवार का कल्याण करेगा, आपके देश का और मोहल्ले का आपके कल्याण करेगा।
जी।
ये वो गुण प्रविष्ट होंगे क्योंकि वो उसके अंदर जिज्ञासा होगी, वो स्मरण आपके स्मरण करने से उसको वो सुनाई देगा। तो इसलिए कहा गया है कि उस समय अच्छा ग्रहण के आपको कभी नहीं मिलेगा, एड़ा पिंगला आपको एक साथ नहीं मिलेंगी। एड़ा पिंगला का यही एक समय आयुर्वेद का सिद्धांत है। जो लोग सुषुम्ना नाड़ी को समझते हैं, जिनके दोनों नासापुट चलते हैं, उसमें कहा गया, आप देखिए बड़े आराम से किसी सुख आसन पे बैठ जाइए, एक होती है हमारी एड़ा और एक होती है पिंगला। सूर्य नाड़ी एक मिनट में हमारी बारह या तेरह सांस चलती हैं और आप बिल्कुल पद्मासन पर कोई भी बैठ सकता है, यही नहीं कि गर्भवती महिला कोई भी बैठ सकता है।
जी।
और उसके बाद आप एक नॉस्ट्रिल से लीजिए, एक बार सांस लीजिए, दो बार होल्ड कीजिए, चार बार में छोड़िए, फिर दुगना दुगना ऐसे ही लेना होता है। इसको प्राणायाम बोलते हैं, प्राणों का आना और जाना, आयाम व्यायाम। तो उस समय आप कीजिए और मंत्र का के अंदर मंथन चलता रहना चाहिए, इससे बड़ी कोई ध्यान नहीं है।
जी।
वो यम है ना, यम नियम प्रत्याहार ध्यान धारणा समाधि तक जब आप पहुँच जाते हैं तो वो है आपकी समाधि प्रक्रिया।
जी।
और जिस समय आप ये गर्भवती महिला करती हैं तो बच्चे का बुद्धि तीक्ष्ण होती है महाराज, बच्चे की बुद्धि तो बहुत तेज होती है उस समय।
जी। यदि बच्चों की बात करें पंडित जी, तो बच्चों का भी, बच्चों के ऊपर भी कोई प्रभाव पड़ता है क्या चंद्र ग्रहण का?
बच्चों को इस समय जो है सरस्वती मैया की पूजा करनी चाहिए, बच्चों को इस समय जो है विष्णु की आराधना करनी चाहिए, देवी की उपासना करनी, या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
जी। जी। जी।
विद्या पुस्तका धारणी ज्ञान दान दे, तो मुझको विद्या ज्ञान का दान दो, उस समय उच्चारण करना चाहिए। ये वो उपासना है, ये वो समय है।
जी।
इस समय अगर आप कोई रोगी है तो वो अपनी औषधि हरे कपड़े में बांधे और अपने घर के उत्तर पूर्व में रख दे, अब प्राणायाम साधे, ये सोचकर कि वो उसके जितने चक्रा हैं वो बैलेंस हो रहे हैं, नीचे से मूलाधार से सहस्त्र तक खोल ले।
जी।
जब आज्ञा चक्र पे आए तो उस समय आंख बिल्कुल शंकर जी की शांभवी मुद्रा की तरह खुली होनी चाहिए। और एक चीज बताएँ इसमें आपको, बड़ी सरल चीज हम आयुर्वेद से बता देते हैं आपको, ग्रहण के दौरान करें।
जी। जी, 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 बिल्कुल।
आप रोगी हैं ना, हमें तो अपना खाना खा लिया, हमें पता ही नहीं चलता कि मुंह में क्या खाया, कैसे हमारा रस बन रहा है, कैसे वो मांस मज्जा बनती है। पानी पिए घूट घूट करके, और ग्रहण के दौरान आप पानी ना पिए। ग्रहण के दौरान जीभ को ऊपर सहलाएं, जो योगी लोग करते थे इस समय, उसको जीभ को ऊपर ले जाएं और उस समय एक रस निकलता है, उसमें क्लेदन है, अवलंबन है, स्नेहन है, ये नाम कहे गए हैं हम आयुर्वेद में, ये बड़े आप देखेंगे तो नाम है, ये निकलता है रस, तो आपकी जो काया है वो निरोगी होती है।
जी, बिल्कुल। हाँ।
ये ग्रहण का बहुत सारे महापुरुष इसका लाभ उठाते हैं ग्रहण का। ये ग्रहण के दौरान आपकी स्किन बहुत अच्छी होगी, आपकी काया बहुत अच्छी होगी, आप युवा प्रतीत होंगे। अपनी उम्र को अगर आपने 20-50 ग्रहण कर लिए, 100 ग्रहण कर लिए आपने, तो आप अपनी उम्र को 10 से 20 साल कम कर सकते हैं। ये हमारा वादा है।
तो हम भी अपने दर्शकों को कहेंगे कि आप भी चंद्र ग्रहण का फायदा उठाएं, लाभ उठाएं, और कैसे उठाना है वो तो उपाय आपको बताए गए हैं। पर एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगी जाते जाते, लोग गंगा स्नान भी करते हैं तो इसका भी कोई विशेष महत्व?
देखिए, ग्रहण के दौरान प्रातःकाल स्नान करने से, जैसे कहते हैं ना, प्रातःकाल उठ के रघुनाथा शीश झुकाएं गुरु और माता, यहाँ पे माता का जिक्र किया गया, गुरु का जिक्र किया गया।
जी। जी। जी।
आप ग्रहण के पश्चात स्नान करते हैं, स्नान आपको वो अपवित्रता जो आपके शरीर में आ गई है, जो त्रुटियां आपके शरीर में आ गई है, स्नान करने के पश्चात आप जैसे ही स्नान आपके पहली गर्वी आप सिर पे डालते हैं या डुबकी लगाते हैं तो आपको स्मरण मात्र से ईष्ट के काल में चले जाते हैं, ईष्ट के पास चले जाते हैं और उनको जपते जपते भाई आप उनके करीब पहुंच गए।
जी। जी।
तो स्नान से वो त्रुटियां खत्म हो जाती हैं। जैसे आरती है वो त्रुटि खत्म होती है, ऐसे स्नान से आपके दोष खत्म हो जाते हैं, आपकी अपवित्रता जो होती है वो पवित्रता में बदल चुकी होती है।
बिल्कुल। जी।
स्नान इसलिए प्रमुख कहा गया है।
जी बिल्कुल। पंडित जी बहुत बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो में आए, और ग्रहण वो भी चंद्र ग्रहण जिसपे लोग बहुत नो डाउट बहुत ज्यादा डरते भी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। तो दर्शकों आपने जाना कि साल का आखिरी चंद्र ग्रहण है आज, और ऐसे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डरे रहते हैं, पर डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। पंडित जी ने आपको जो भी उपाय बताए हैं वो उपाय करें और बिल्कुल भी ना घबराएं। फिलहाल हमारे खास कार्यक्रम में इतना ही, बने रहिए R9 TV के साथ।